Sanjeev Kapoor Khazana के सभी देखने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और ये जो नमस्कार है, स्पेशल नमस्कार है आपके लिए, क्योंकि एक बहुत ही बढ़िया बेहतरीन recipe आने वाली है। एक कॉन्टेस्ट किया था हमने, जी हाँ, Daawat-e-Ishq. और ये जो Daawat-e-Ishq का कॉन्टेस्ट है, इसके विनर्स, जी हाँ, कैसे हमने चूज़ किए, बहुत सारी रेसिपीज़ हमारे पास आई, ढेरों रेसिपीज़ आई, और ये जो रेसिपीज़ हैं उसको ट्राई करके, चूज़ करके, ये कैसे बनेगी, कैसा स्वाद होगा, वो जो रेसिपीज़ हैं उनमें से हमने चुन के तीन फाइनल रेसिपीज़ निकाली हैं। और ये जो फाइनल रेसिपीज़ हैं ये Daawat-e-Ishq कॉन्टेस्ट के विनर्स हैं। और ये जो recipe मैं बनाने वाला हूँ ये paneer के साथ में हरियाली tikka स्पेशल है, नॉर्मल नहीं है। और ये जो हरियाली tikka है ये वैसे आया भी लखनऊ से है। भाई लखनऊ जो है वो जगह ही ऐसी है कि वहाँ पे कुछ भी बन जाए, खाना बड़ा बढ़िया होता है वहाँ पर। अब चाहे वहाँ biryani हो, कबाब हो, कुछ भी हो, वहाँ के खाने में कुछ तो बात है। तो ये जो हरियाली tikka है ये है Priti Srivastava जी की recipe. तो बहुत बहुत बधाई प्रीति जी आपको और आपके परिवार वालों को। भाई आपको तो ठीक है, लेकिन आपके परिवार वालों को क्यों? वो इसलिए क्योंकि आपने जितनी बार recipe ठीक नहीं बनाई होगी उन्होंने तब भी खाई होगी मुस्कुराते हुए। तो इसलिए जिन्होंने वो recipe उस समय जब बढ़िया नहीं बनी थी, भुगती थी, उनको भी बहुत बहुत बधाई। अब जो recipe है वो शुरू कर लेते हैं। उनकी recipe के हिसाब से ये देखिए हरा हरा धनिया, और ये जो हरा धनिया है ये ले लिया फ्रेश कोरिएंडर, अच्छी तरह से पत्तियाँ धो के तो ये धनिया ले लिया। इसके अंदर सौंफ, वाह, धनिया और सौंफ, हम्म, नमक, ये रहा लाल मिर्च पाउडर, ये उनकी recipe कह रही है इसलिए हम लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, नहीं तो मैं शायद इसके अंदर थोड़ी हरी मिर्च डालता। इसमें थोड़ा सा पानी, बहुत थोड़ा सा, क्योंकि ये जो पेस्ट है ये एकदम गाढ़ी रहनी चाहिए, तो इसलिए ये पानी बहुत थोड़ा सा लगाया ढक्कन, और फिर इसे हमने पीसना है। तो ये पीसने के लिए ये लीजिए, ये पीस लिया हमने इसे, और ये जो है ये पीसने के बाद, और ये देखिए ये पिस गया, सो बिल्कुल वैसा ही है ये, looking good, smelling very nice. और अब जो हरियाली tikka है उसकी तैयारी। और ये जो हरियाली tikka है इसके लिए ये मेरे पास paneer, फ्रेश paneer बाज़ार से ख़रीदा हुआ, ये लेकर इसके बड़े पीसेस ये लिया और इस तरह से थोड़े बड़े पीसेस ये ले लिया। और ये थोड़ा सा आ, टेस्ट करने के लिए paneer कैसा है। अच्छा paneer स्लिट कर लें बीच में से, लेकिन ऐसे करें कि पूरा नहीं ये कटे। ये देखिए, ये इस तरह से। चलिए इस तरह से कर लेते हैं। मेरे हिसाब से ये पूरी recipe में ये काम जो है थोड़ा मेहनत वाला है, और अगर मुझसे पूछा जाए तो ये recipe में टेस्ट वैसे ही आएगा। तो ये बनने के बाद में आदित्य और परिणीति चखेंगे इस दावत को, देखते हैं कि आपकी recipe क्या कमाल लाती है। अच्छा, ये हो गया। अब हमारे पास ये जो मिक्सचर था ना, ये लेकर ये देखिए, ये इसके अंदर, ये देखिए, ये ले लिया। धनिया जिसके साथ में सौंफ, सौंफ के साथ नमक, नमक के साथ लाल मिर्च पीसी और इसके अंदर डाल दिया। और फिर ये देखिए, ये लेकर ये हमारे पास है बेसन, ये लीजिए बेसन जो है ये इसके अंदर, और फिर इसमें नमक, सॉल्ट टू टेस्ट, उसके साथ साथ अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और, और इसके अंदर नींबू का रस। ये लीजिए, ये सारी चीज़ें जो है इसके साथ में मिक्स कर देते हैं। तो ये बन रहा है हमारा Haryali tikka. Now one thing you have to keep in mind is कि इसके अंदर जो बेसन है वो बहुत ज़्यादा नहीं डालें, एक, और दूसरा ये जो बेसन है उसको अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए so that there are no lumps. So ये जो चीज़ है ये देखिए बेसन के साथ में ये एकदम बढ़िया से मिक्स कर लिया हमने, ये तैयार। और फिर अब क्या करना है, ये ग्रिल पैन, बढ़िया सा ग्रिल पैन जिसके अंदर ये किस तरह से कैसे ग्रूव्स बने हुए हैं, और ये तेल इसके अंदर। मैं काम करता हूँ, वाह, ये जो है लिया paneer, paneer को इसके अंदर और इसमें डाल दिया। थोड़ा सा और गर्म होने देते हैं, थोड़ा तेज़ गर्म हो जाए ये। ये हमारा जो धनिए का masala है वो इस पे लग जाए। वाह। और प्रीति जी, आपकी जो recipe है कमाल की recipe है। इसी तरह से बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ Sanjeev Kapoor Khazana में भेजते रहें। और Daawat-e-Ishq जो है वो देखिए, मज़ेदार फिल्म है। इसके अंदर बेसन है तो मैं क्या कर रहा हूँ कि इसको सब तरफ से ज़रा पका रहा हूँ, कहीं भी कच्चा बेसन नहीं रह जाए। बस अब ये जो है ये तैयार, और इसे सर्व करने के लिए ये लीजिए। वाह, गर्मा गर्म पीसेस। इस तरह से ये जो पीस है ये लीजिए, लिटिल बिट ऑफ गार्निश। ये मेरे पास है अल्फा अल्फा स्प्राउट्स, और ये जो है ये लीजिए paneer से बना हुआ Haryali tikka. ये कैप्सिकम पतली पतली कटी हुई है। ये तो बढ़िया से तैयार हो गया। अब दिखने में अच्छा है, खाने में खुशबू बड़ी अच्छी है, masala बड़ा मज़ेदार है, नींबू परफेक्ट है, paneer अच्छा लग रहा है। हम्म, वाकई विनिंग recipe है।